पहली फेब से जो बच्चे हैं या हम यूँ कहें स्कूल खुलने वाले हैं और बच्चे स्कूल जाने वाले हैं, ऐसे में बहुत सारे प्रश्न उठ के आ रहे हैं कि क्या बच्चे कोविड 19 की गाइडलाइंस का पालन करेंगे, एसओपीज़ का पालन करेंगे या नहीं करेंगे। इसके अलावा कई सारे प्रश्न हैं और इनका उत्तर जानने के लिए हमारे साथ जो उत्तर देंगे अभी Manish Sahni हैं, जो शिवसेना बाला साहब ठाकरे के जम्मू कश्मीर के प्रधान हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी जी, शुक्रिया जी।
और बहुत सारे प्रश्न हैं क्योंकि स्कूल खुलने जा रहे हैं और छोटे छोटे बच्चे हैं। कोविड 19 की महामारी अभी हमें लगता है समाप्त तो नहीं हुई है और वैक्सीन भी जो आई है तो वो पहले फ्रंट वॉरियर्स को दी जा रही है। ऐसे में बहुत सारे प्रश्न हैं और पहला मेरा यही प्रश्न है कि क्या बच्चे कोविड 19 की गाइडलाइंस का पालन करेंगे?
बिल्कुल नहीं करेंगे जी। आपको बताऊं कि बहुत सारे अभिभावक हमारे लोगों से आकर मिले हैं, उन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए शिवसेना को बोला है और इसी सिलसिले को लेकर हमने जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल माननीय मनोज सिन्हा जी को एक रिक्वेस्ट लेटर भी भेजी है कि एक बार रिकंसीडर किया जाए कि पहली फरवरी से अभी स्कूल नहीं खोलने चाहिए। अगर हम और दूसरे स्टेटों के ऊपर नज़र दौड़ाएँ, दिल्ली की तरफ चलें या महाराष्ट्र की तरफ चलें, तो उन्होंने भी अभी स्कूल खोलने में किसी तरह की वो जल्दबाजी नहीं दिखा रहे। मुझे समझ नहीं आती कि जम्मू कश्मीर के शिक्षा विभाग को या प्रशासन को या इतनी स्कूल खोलने में जल्दबाजी क्या है। एक तरफ से हम चाहते हैं कि ठीक है स्कूल खुले, मगर हमारी एक छोटी सी डिमांड है जो हमने एलजी साहब से भी अपील की है कि स्कूल खुलने से पहले जो छात्र हैं, जो शिक्षक हैं, जैसे कोरोना के फ्रंट लाइन योद्धाओं को जो है वैक्सीनेशन की जा रही है, आप छात्रों और शिक्षकों को भी जो है वैक्सीनेशन करें ताकि अभिभावकों की चिंता जो है कुछ हद तक कम हो सके।
कल मैंने एक इंटरव्यू किया था और वो शायद पब्लिश भी हुआ था, उसमें मैंने कुछ इसी तरह के सवाल पूछे तो उन्होंने कहा कि प्राइवेट स्कूल के ज़्यादातर जो ओनर हैं, जब उनको बिजनेस में ऐसा लगता है बहुत सारा लॉस हुआ है, यही एक कारण दिखता है उन्हें कि ये स्कूल खोलने जा रहे हैं। तो आपको भी ऐसा कुछ लगता है?
देखिए जी, सबसे पहले तो स्वास्थ्य को लेकर हमें चिंता करनी चाहिए। पैसा हमेशा सेकेंडरी है कि अगर आपकी हेल्थ है तो वेल्थ रहेगी, अगर हेल्थ ही बच्चों की नहीं होगी। देखिए, जो कोरोना की गाइडलाइन है अभिभावकों की, मैं बार बार अभिभावकों का नाम ले रहा हूँ क्योंकि एक दो या दर्जन भर नहीं, सैकड़ों की तादाद में अभिभावक हमारे पास आए हैं, हमारे शिवसेना कार्यालय में आए हैं, जिन्होंने कहा है कि इन स्कूल के छात्रों को लेकर वो बहुत चिंतित हैं जो स्कूल खोलने के निर्देश जारी किए गए हैं। उनका कहना है कि कोरोना गाइडलाइन छात्र और स्कूल के अंदर कभी भी फॉलो नहीं की जा सकती। कोई भी बच्चा, लगभग ये असंभव है कि दो गज की दूरी स्कूल में मेंटेन नहीं की जा सकती, मास्क स्कूल के अंदर नहीं लगाया जा सकता।
बार बार जो हम कहते हैं कि साबुन से हाथ धोने चाहिए, इतनी व्यवस्था अगर कुछ प्राइवेट स्कूलों के अंदर शायद हो, मगर सरकारी स्कूलों में तो मुझे नहीं लगता कि पानी भी अवेलेबल होता होगा, साबुन की तो बात ही दूसरी है। ठीक है, तो इन सब चिंताओं को लेकर मुझे लगता है कि प्रशासन को कोई जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए। पहले वैक्सीनेशन करवा दी जाए, उसके बाद जो है स्कूल खोले जाएं। और जहां तक आपका वो जो दूसरा सवाल रहा कि शायद प्राइवेट स्कूल वालों को कुछ जल्दबाजी है अपनी फ़ीस को लेकर, शायद आप पूछना चाहते हैं, या उनका जो न- मैं कहता हूं कि जो कोरोना एक साल पीछे हमारे ने पूरा सहा है इस महामारी को, उसके बीच में भी मुझे नहीं लगता कि किसी तरह का प्राइवेट स्कूलों को कोई नुकसान हुआ है।
अच्छा।
हमने बहुत सारे प्रदर्शन किए, बहुत लोगों ने संगठन आगे आए कि बच्चों की जो है स्कूल की फ़ीस, ट्यूशन की फ़ीस या इस तरह की फ़ीस जो है वो माफ़ की जानी चाहिए या आधी कर देनी चाहिए। जहाँ तक मेरे पास जानकारी है किसी स्कूल, कोई भी स्कूल आगे नहीं आया बच्चों की स्कूल स्कूल फ़ीस माफ़ करने के लिए। हर तमाम ट्यूशन फ़ीस जो है वो वसूल की गई कोरोना के टाइम पे भी, और आज भी उनको जो है नोटिस दिए जाते हैं, बच्चों को एसएमएस भेजे जाते हैं कि तब तक हम आपको स्कूल के एग्ज़ाम्स में नहीं बैठने देंगे जब तक आपकी पिछली फ़ीस जो है वो क्लियर नहीं होगी। ये हर निजी स्कूल, हर प्राइवेट स्कूल के अंदर इस तरह के एसएमएस अभिभावकों तक पहुंच रहे हैं और प्रशासन जो है वो बिल्कुल मूक दर्शक बना हुआ है। किसी तरह का प्रशासन ने इन स्कूल वालों को किसी तरह की कार्रवाई के निर्देश नहीं जारी किए।
ये क्या लगता है प्रशासन का भी कोई इनके जो बड़े बड़े स्कूल के ओनर हैं उनके साथ कोई लेना देना है?
देखिए, जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें स्पेशली, तो जम्मू कश्मीर के अंदर जनता को जो सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है वो ये नुकसान है कि यहाँ लोकतंत्र सरकार नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
जो भी प्रशासन के अंदर आला अधिकारी हैं या जो भी जम्मू कश्मीर के इस समय हेड हैं, मुझे नहीं लगता कि उनको जनता के साथ कुछ बहुत ज़्यादा लगाव है, क्योंकि लगाव उसी को होता है जो जनता से वोट मांगता है, जो जनता का अपना प्रतिनिधि होता है।
हम्म हम्म।
जनता जाए भी तो किसके पास जाए? अधिकारी एक साल से लोगों को मिल नहीं रहे।
जी।
आप अगर दो बहुत मुख्य जो जम्मू के ऑफिस हैं, अगर मैं उनकी बात करूं, डिवकॉम या इनके ऑफिस, डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस, आप अंदर तक नहीं जा सकते, आप आला अधिकारियों से मिल नहीं सकते। एलजी साहब बहुत ज़्यादा व्यस्त रहते हैं, उनके बाकी जो मुख्य अधिकारी हैं वो भी बहुत ज़्यादा व्यस्त रहते हैं। तो पब्लिक किसके पास जाए अपना रोना धोए?
हम्म
जो अपने इश्यूज़ को लेकर मुझे नहीं लगता कि पब्लिक के पास कोई रास्ता है, बल्कि घर में वो बैठे जो कुछ वो सह रहे हैं वो ज़बरदस्ती सह रहे हैं और उस दिन का इंतज़ार कर रहे हैं कब जम्मू कश्मीर के अंदर लोकतंत्र बहाली हो और वो अपना जो है बवाल जो निकाल सके, जो उनके अंदर दिल के अंदर एक साल से समेटे हुए हैं।
तो ये मतलब देखने में ऐसा लगता है फिर कि मान लो बच्चे स्कूल में हैं और उनके टीचर उस समय वहाँ पे, ये डांटने वाला टीचर है वो अगर ना आया हो तो बच्चे फिर उड़दंग मचा रहे होते हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो यही हाल इस समय जम्मू के अंदर है, ये पढ़े लिखे लोग भी ये बात नहीं समझते?
बिल्कुल नहीं समझ पा रहे। जम्मू कश्मीर में इस समय हालात, अंदरूनी हालात, जनता के आम इश्यूज़ के हालात बहुत ज़्यादा बिगड़ चुके हैं, बहुत ज़्यादा सुधारने की ज़रूरत है।
हम्म
देखिए 370 में बार बार फिर 5 अगस्त 2019 पे आऊँगा, क्योंकि हमें वो दिन बार बार हम याद करते हैं कि जब 5 अगस्त 2019।
को धारा 370 यहाँ पर हटाई गई और हम लोगों ने ढोल नगाड़े के ऊपर नाचे थे हम लोग और बहुत खुशियाँ मनाई थी कि शायद अब जम्मू कश्मीर विकास की राह पर दौड़ेगा, यहाँ के युवाओं को जो है वो रोज़गार मिलेगा, यहाँ के कुछ हालात सुधरेंगे। और मगर ऐसा कुछ भी हमें देखने को नहीं मिला। जो सरकार ने भी हमें सब्ज़ बाग दिखाए गए थे, वो सब्ज़ बाग के ऊपर भी हमें बिल्कुल कुछ भी दिखाई नहीं दिया। आप यहाँ तक देख लीजिए कि एक साल से कुछ महीने ज़्यादा हुए हैं और तीसरे एलजी साहब जम्मू कश्मीर में तैनात कर दिए गए हैं।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
यानी सरकार किस रोड मैप पे चल रही है या क्या रोड मैप तैयार कर रही है, ये जनता की समझ से बिल्कुल परे होता जा रहा है।
वैसे भी मोदी सरकार का रोड मैप कम ही समझ आता है।
हाँ, बहुत कम लोगों को समझ आता है।
<laughs> अच्छा, इसके अलावा मैं ये जानना चाहूँगा कि अभी कुछ और प्रश्न भी उठकर सामने आ रहे हैं। जैसे आपने कहा कि प्राइवेट स्कूल वाले अप्रोच करते रहते हैं, फीसेस जमा करवाइए। अब ऐसे कोविड नाइन्टीन में बहुत सारे परिवार होंगे, ठीक है, अमीर परिवारों के पास पैसा होगा, उन्होंने बचा के रखा होगा, लेकिन ऐसे बहुत सारे गरीब परिवार हैं जो अपना दिहाड़ी मजदूरी लगाकर अपना काम करते हैं और फिर जाके अपने बच्चों को पालते हैं और शिक्षा का फ़ी जो है वो पे कर पाते हैं। लेकिन अब उनको भी फ़ी माफ़ करने की कोई ऐसी दिख नहीं रही कि प्राइवेट स्कूल माफ़ करना चाहता है, वो तो चाहता है कि जितना हमारा नुकसान हुआ है उसकी भरपाई जितनी जल्दी हो। क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि इन लोगों को माफ़ी, फ़ीस माफ़ करने का एक ऑप्शन मिले कि हाँ ठीक है, आप थोड़ी कम फीस दे सकते हैं?
बिल्कुल होना चाहिए जी। अगर पूरी फ़ीस नहीं माफ़ कर सकते, हम एक तरफ मानते हैं कि ठीक है स्कूलों के भी कुछ खर्चे होंगे, उनको भी अपने शिक्षकों को जो है वो सैलरी वगैरह देनी है, मगर कम से कम एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है जो स्कूल के एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ के ऊपर खर्च होता है, वो तो उनकी बची हुई हैं।
जी।
अगर पूरी तरह से मेरी सरकार से अपील है, हंड्रेड परसेंट आप फीस नहीं माफ़ कर सकते तो कम से कम पचास परसेंट फ़ीस तो माफ़ कीजिए सब बच्चों की। और रही बात के बहुत सारे गरीब परिवार हैं, बिल्कुल हैं, हमारे यहाँ पर बीस परसेंट लोग ही होंगे जो बहुत खुशी से अपनी फ़ीस पे कर रहे होंगे। अस्सी प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो शायद अपना घर का सामान बेचकर भी बच्चों के शिक्षा दे देने के लिए कर रहे होंगे, या उनकी स्कूलों की फ़ीस जमा करवा रहे होंगे, या किसी अपने रिश्तेदार से या किसी से उधार मांगकर अपना खर्चा चला रहे होंगे। जो कोविड के अंदर हमारी अर्थव्यवस्था रही है वो किसी से छुपी हुई नहीं है। जम्मू कश्मीर अगर कोविड अगर हमारा पूरा देश की अर्थव्यवस्था पिछले एक साल से डाउन है, तो जम्मू कश्मीर की अर्थव्यवस्था पिछले कई सालों से ऐसे ही डगमगा रही है। यहाँ कभी आतंकवाद, कभी धारा 370 हटने का, अभी हम संभल नहीं पाए थे धारा 370 से हटने से, और उसके ऊपर जो है वो कोरोना ने आकर हमारी जो है और रही सही कसर पूरी कर दी।
हम्म।
तो जम्मू कश्मीर की अर्थव्यवस्था यहाँ के लोगों के लिए बहुत दयनीय स्थिति के अंदर है यहाँ के लोग।
इसके ऊपर क्या लगता है आपको, सरकार को भी कोई इनिशिएटिव लेना चाहिए?
बिल्कुल जी, हम तो चाहते हैं कि एलजी साहब, हमारे जम्मू कश्मीर के जो नए उपराज्यपाल हैं माननीय मनोज सिन्हा जी, ये बिल्कुल राजनीतिक एक शख्सियत भी रह चुके हैं और ये ज़रूर इसके ऊपर सोचेंगे। और मुझे उम्मीद है कि एक तो स्कूल खोलने का जो इन्होंने निर्देश दिए हैं शिक्षा विभाग ने, उन निर्देशों पर एक बार फिर से पुनः विचार किया जाएगा। और फीस की बात रही, वो भी कम से कम हम भी इनसे मिलने की लिखित दरख्वास्त दे चुके हैं। जैसे ही हमारी मुलाकात होगी हम बिल्कुल इनसे ये मनवाएंगे, पूरी तरह से अपील करेंगे, पूरी तरह से रिक्वेस्ट करेंगे कि बच्चों की जो है वो फीस माफ़ की जाए, उनकी जो है पहले आर्थिक हालात देखे जाएं, जो बच्चे नहीं पे कर सकते उनकी फ़ीस जो है वो पूरी माफ़ की जाए और बाकी जो पे कर सकते हैं उनकी कम से कम 50% सब लोगों की माफ़ होनी चाहिए।
ऑनलाइन शिक्षा और ऑनलाइन एग्ज़ाम, शिक्षा पे तो चलो हमने बात कर ली, लेकिन जो ऑनलाइन एग्ज़ाम है या ऑफलाइन एग्ज़ाम है, इसके ऊपर भी आजकल एक चर्चा होने लगी है। और बच्चों की माने, छोटे छोटे बच्चे हैं, वो ये कह रहे हैं कि कुछ स्कूल्स जो हैं प्राइवेट स्कूल्स, वो ऑफलाइन अब हमारे एग्ज़ाम लेंगे और जल्दी लेंगे, इसके लिए वो तैयार भी नहीं है और वो छोटे बच्चे हैं तो वो भी अब वो कह रहे हैं हम प्रदर्शन कर लें, क्या कर लें, तो ये भी कहीं एक चिंता का विषय है।
देखिए, ये बहुत अच्छा सवाल है आपका और ये एक ऐसा टॉपिक है कि शायद हम आधा घंटा भी इसके ऊपर बोलते रहें तो वो कम होगा। देखिए, ऑनलाइन ऑफलाइन को समझ लिए अगर प्राइवेट जो स्कूल के बच्चे हैं, ठीक है, मैं मानता हूँ उनमें से 60% या 70% या हो सकता है 100% लोगों के पास जो बच्चे हैं उनके पास मोबाइल फ़ोन हो।
जी।
अब आप बात कीजिए इसके दूसरे पहलू की, जो गवर्नमेंट स्कूल हैं, मैं नहीं मानता कि उनमें से 20% बच्चों के पास या 10% बच्चों के पास तो क्या, उनके अभिभावकों के पास भी, उनकी मदर के पास भी मोबाइल फ़ोन होंगे।
जी।
वो किस तरीके से अपनी पढ़ाई जारी रखे हैं इस साल में, ये तो भगवान ही जानता है कि उन्होंने कैसे अपनी पढ़ाई को जारी रखा होगा। उसके बाद दूसरी बात आई ऑनलाइन एग्ज़ाम्स की या ऑनलाइन अपनी पढ़ाई जारी रखने की। देखिए, एक तरफ हम बिल्कुल बताएं, हमने एलजी साहब से भी अपील की है कि स्कूल ज़रूर खोले जाएं, क्योंकि स्कूल खोलना इस समय जम्मू कश्मीर के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो ज़रूरी मैं इसलिए कह रहा हूँ, एक साल से यहाँ पर देखिए ना तो सरकार किसी तरह की इंटरनेट की 4G की सुविधा दे पाई है, तो बच्चे किस तरीके से पढ़ते हैं, अगर आप कभी अभिभावकों के पास घर जाकर उनका हालात देखें, उनके इंटरव्यू लें, तो उनका एक एक लेसन अपलोड होने के अंदर कई घंटे लग जाते हैं, कई बार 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 उनको रीट्राई करना पड़ता है। यानी 4G की सेवा सरकार बहाल नहीं कर पा रही, तो इसलिए स्कूल खोलना कहीं ना कहीं अब ज़रूरी है। आप बच्चों की शिक्षा को लेकर उनका कितना नुकसान करोगे, मगर शिक्षा से भी ज़रूरी उनकी सेहत है। तो हमारी ये अपील है कि शिक्षा भी ज़रूरी है मगर सेहत से ज़रूरी नहीं है। पहले उनको वैक्सीनेशन दी जाए छात्रों को। बिल्कुल ये भी हमारे लिए एक तरह के जम्मू कश्मीर का नहीं पूरे देश का भविष्य है हमारे जो छात्र हैं, क्योंकि ये यूथ है, यूथ ही देश का भविष्य है जिनके कंधों पर पूरा देश टिका हुआ है।
जी।
और शिक्षक जो इनको आगे जो है शिक्षा दे रहे हैं, तो ये दोनों को भी हम फ्रंट लाइन योद्धाओं की तरह मानते हैं, तो इनको भी जो है सबसे पहले वैक्सीनेशन की जानी चाहिए। डॉक्टरों और फ्रंट लाइन योद्धाओं के साथ सबसे अगला नंबर जो है वो प्रायोरिटी के अंदर छात्रों और शिक्षकों का होना चाहिए।
चलिए, शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने के लिए।
जी, शुक्रिया।
तो आसान शब्दों में इन्होंने कहा कि स्कूल खोलना ठीक है, ज़रूरी है, क्योंकि 4G सुविधा नहीं है और बच्चे फिर घर में क्या करते हैं वो आप सोच ही सकते हैं, क्योंकि हमें लगता है सभी के घरों में बच्चे होते ही हैं और बच्चों को घर वाले किस तरह से कंट्रोल कर रहे होंगे, जब माता पिता जो है उनके लिए कितनी सरदर्दी बच्चे बन रहे होंगे, आप सोच सकते हैं। ऐसे में उन बच्चों का स्कूल जाना ज़रूरी है, लेकिन वैक्सीन जो है वो ज़रूरी है टीचरों और बच्चों के लिए। ये इनकी तरफ से एक मत है और हमें लगता है कि सरकार को इसके ऊपर ज़रूर सोचना चाहिए। और हमें लगता है ज़्यादा समय लेंगे सोचने में तो, क्योंकि फर्स्ट फैब तो अब आने ही वाली है, तो ज़्यादा समय है नहीं, तो जल्दी ही सोचें। बाकी आप लोग अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं और देखते रहें Dainik State Samachar. मुझे और मेरे सहयोगी अरुण डोगरा को दें इजाज़त। नमस्कार।